आज मैं बिहार की सबसे famous recipe Handi Mutton बनाने वाली हूँ, जो कि मिट्टी के बर्तन में बहुत ही पारंपरिक तरीके से बनता है। यह बहुत ही टेस्टी और जूसी रेसिपी है। इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने कुछ मसाले लिए हैं और इसके बाद 700 ग्राम प्याज लिया है एक किलो मटन बनाने के लिए और प्याज को महीन महीन चॉप कर लिया है इस तरह से और इसको एक बर्तन में ऐड कर देंगे। इसके साथ ही दो table spoon ginger garlic paste भी ऐड कर देंगे, जो कि इसी से मटन में फ्लेवर बहुत आता है। और इसके बाद साबुत गरम मसाले लिए हैं, जिसमें पाँच छः सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता, एक चम्मच जीरा, पाँच छः लौंग, दो दो छोटी बड़ी इलायची, चक्रफूल, दो इंच दालचीनी का टुकड़ा, जावित्री। सबको लेकर हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लिया था तवे पे, उसके बाद इसमें ऐड किया है। और साथ ही इसमें दस बारह कलियाँ लहसुन की भी ऐड कर दी हैं और इसके बाद इसमें दो चम्मच मीट मसाला भी ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें हरा धनिया और हरा मिर्च भी ऐड कर देंगे। एक किलो मटन बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम सरसों का तेल लिया था, जिसको पहले से ही धुआँ निकलने तक गरम कर लिया था और उसके बाद ठंडा कर लिया है। इसमें दो चम्मच ऐड कर देंगे और बाकी तेल हम बचा लेंगे। उसके बाद इसमें एक चम्मच हम कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे, जिससे मटन का कलर बहुत अच्छा आता है। और इसके बाद हम इसमें हल्दी भी एक चम्मच ऐड कर देंगे और दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। और इसके बाद इसमें लाल मिर्च ऐड कर देंगे। मिर्च आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके बाद नमक भी टेस्ट के हिसाब से ऐड कर देंगे। और ये गरम मसाला एक चम्मच ऐड कर देंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्याज के साथ में। सारे मसाले प्याज अच्छे से मिक्स हो जाए, इतना मैश कर लेंगे। आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं और आपको मेरी रेसिपियाँ पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके साथ ही इसमें हम थोड़ा देसी घी दो टेबल स्पून के करीब ऐड कर देंगे, इससे मीट का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। घी पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है, अब इसके बाद इसमें हम मटन ऐड कर देंगे। और अब आप मुझे फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
और ये मटन को अच्छी तरह से इसमें मसालों के साथ में मिक्स कर लेंगे। चाहे तो आप इसे हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। मटन बनाने से पहले मैंने हांडी को पाँच छः घंटा पानी में डुबो के रख दिया था और उसे अच्छे से वॉश कर लिया था ताकि इसकी मिट्टी अच्छे से निकल जाए। उसके बाद मैंने इसमें देसी घी बाकी बचा हुआ ऐड कर दिया है और आप चाहे तो डायरेक्ट इसमें सरसों का तेल भी ऐड कर सकते हैं, जो उस समय हम लोगों ने बचा लिया था, जिस समय मसाला मिक्स कर रहे थे। और उसके बाद ये तेल पूरी हांडी में अच्छे से फैला देंगे। इसके बाद ये मटन हम लोगों ने जो मिक्स करके रखा था मसाले के साथ में, वो हांडी में अच्छी तरह से भर देंगे थोड़ा थोड़ा करके। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और ये मटन अच्छे से भर लिया है, मैंने इसमें साबुत लहसुन नहीं ऐड किया है, मैंने लहसुन तोड़ के ही ऐड किए हैं। और ये इसमें मटन भर गया है। अब हम हांडी में ढक्कन लगाएंगे। ढक्कन में मैंने एक छोटा सा छेद कर दिया है, जिसको अभी हम आटे से सील कर देंगे और पंद्रह मिनट बाद इस आटे को हटा देंगे। इसके बाद अब हम चारों तरफ से इसको सील कर लेंगे। इस तरह से मटन जब दम देकर बिल्कुल धीमी आंच में पकाया जाता है तो मसालों का फ्लेवर दोगुना हो जाता है, जिससे मटन दोगुना टेस्ट देता है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आप इसे गैस पे, चूल्हे पे या अंगीठी पे किसी भी आंच पे बना सकते हैं। बस ये ध्यान रखिएगा, बिल्कुल धीमी आंच में ही बनाइएगा और एक से दो घंटा इसको बनने में लग जाता है। मैंने दो घंटे बाद ये देखिए बन गया है। उसका आटा चारों तरफ से जो सील था उसको हटा दिया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और मैं इसको निकाल के अब दिखाती हूँ। ये देख कितना टेस्टी और जूसी बना है और गल भी अच्छे से गया है। Thanks for watching my video.